दिग्रस शहर में पालिका प्रशासन की खराब जल वितरण व्यवस्था के कारणवश शहर के कई इलाके पीने के पानी से वंचित नजर आ रहे हैं। जलापूर्ति समय पर नहीं होने से रमाई नगर वासियों में पालिका के वाटर सप्लाई विभाग और मुख्याधिकारी के खिलाफ रोष व्याप्त है।
गर्मी का मौसम बीते भले ही तीन माह से ज्यादा का समय बीत गया हो, लेकिन शहर के कई इलाकों में भीषण जलापूर्ति की समस्या खत्म होने का नाम नहीं ले रही। पानी की किल्लत के लिए जल स्तर में गिरावट का कारण नहीं, बल्कि ये मानव निर्मित जल संकट है, जो नगर पालिका प्रशासन की लापरवाही और जल वितरण प्रक्रिया में जारी बिगाड़ की ओर इशारा कर रहा है। शहर में मोतीनगर, सुभाष नगर और रमाई नगर सहित अन्य कई इलाकों में आठ से दस दिन बाद जलापूर्ति की जा रही है। अनियमित जलापूर्ति से त्रस्त रमाई नगर निवासियों ने अपना रोष व्यक्त किया है।
रहिवासी गेल्या वर्षभरापासून पाण्याचं खूप इकडं दिक्कत आहे. तसेच आठ दिवस करून व दहा दिवस करून नळ सोडतात. आता मध्ये मध्येच पाईपलाईन चोकअप असल्यामुळे मी नगर परिषदला तक्रारही देऊनसुद्धा कोणीही कर्मचारी इथपर्यंत येऊन बघितलं नाही. तरी आम्ही पाण्यापासून आम्ही इथं वंचित राहत आहोत. तरी याची नोंद माननीय शिवसाहेबांनी घ्यावी. तशी शिवसाहेबाला फोन केला तर शिवसाहेब फोनसुद्धा उचलत नाही, लोकांची समस्या जाणून घेत नाही.
देखा जाए तो न सिर्फ जल समस्या बल्कि शहर भर में विभिन्न नागरिक समस्याओं से लोग परेशान हैं। फिर चाहे मोहल्लों के अंदर की सड़कों पर फैला कचरा हो या नालियों में जमा गंदगी हो, पालिका प्रशासन ने तमाम तरह की असुविधा और समस्याओं की ओर पीठ फेर ली है। शिकायत करने पर भी न तो कर्मचारी ध्यान दे रहे हैं और न ही वरिष्ठ अधिकारी जनता की समस्याओं को गंभीरता से ले रहे हैं। इसी लापरवाही के कारण मानो दिग्रस शहर की हालत अंधेर नगरी चौपट राजा जैसी हो चुकी है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।